Hello everyone, welcome back to my YouTube channel guys. आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं इंटरव्यू से जुड़ा हुआ एक क्वेश्चन जो कि अक्सर इंटरव्यू में पूछा जा सकता है गाइस। तो गाइस क्वेश्चन क्या है गाइस, यहाँ पे आप स्क्रीन पे देख रहे होंगे एक मैंने लाइन लिख रखी है, ठीक है। क्वेश्चन ये होता है गाइस कि ये जो लाइन लिखी हुई है ये कितने नंबर ऑफ ऑब्जेक्ट्स क्रिएट करेगा मेमोरी में। It's very simple question guys, okay. तो आपको आंसर देना होगा कि ये कितने नंबर ऑफ ऑब्जेक्ट्स क्रिएट करेगा और किस मेमोरी में क्रिएट करेगा, ओके। तो सबसे पहले हम मेमोरी लेवल पे बात करते हैं जो कि स्ट्रिंग से रिलेटेड है गाइस, ओके। तो हम स्ट्रिंग के टर्म्स में ये बात कर रहे हैं गाइस। तो बेसिकली ये हमारी मेमोरी है, ओके। जस्ट इमेजिन करते हैं, तो ये हमारी मेमोरी है और ये मेमोरी जो है हम दो पार्ट्स में डिवाइड कर रहे हैं, ठीक है। बेसिकली स्ट्रिंग के लिए ये दो पार्ट्स में डिवाइड होती है, आप कह सकते हैं। पहला होता है SCP और दूसरा होता है हीप मेमोरी, राइट। तो हीप मेमोरी से तो हम वाकिफ़ हैं ऑलरेडी कि जितने भी ऑब्जेक्ट्स क्रिएट होते हैं वो हीप मेमोरी में क्रिएट्स होते हैं जो कि रन टाइम पे क्रिएट होते हैं, राइट। लेकिन यहाँ पे SCP क्या है गाइस, SCP का जो फुल फॉर्म होता है वो होता है String Constant Pool, राइट। तो गाइस क्या है यहाँ पे, सबसे पहले तो समझिए कि ये जो एरिया है गाइस, यहाँ पे जो देख रहे होंगे ये पूरा एरिया, तो ये एरिया जो SCP का है String Constant Pool, और ये है हीप मेमोरी। अब गाइस इनकी रिक्वायरमेंट क्या है और किस तरह से ऑब्जेक्ट्स क्रिएट होगा, तो सबसे पहले तो समझिए गाइस, जब भी हम न्यू कीवर्ड के थ्रू, ये जो लाइन मैंने लिख रखी है गाइस, जब भी हम न्यू कीवर्ड का यूज़ करते हैं तो एक ऑब्जेक्ट क्रिएट होता है जो कि रन टाइम पे क्रिएट होता है डायनेमिकली। तो गाइस उससे पहले क्या होगा समझिए, यहाँ पे क्या मैंने एक लिटरल पास किया है। अगर हम इसको थोड़ा सा सब डिवाइड करें तो एक लिटरल वैल्यू है। तो literal value in the sense, जब भी हम कोई स्ट्रिंग क्रिएट करते हैं, मान लो स्ट्रिंग विदाउट न्यू कीवर्ड, तो क्या करते हैं s equal to double quote something, okay. तो क्या होता है, एक ऑब्जेक्ट क्रिएट होता है, राइट। इसी तरह से यहाँ पे कोई रेफरेंस नहीं, बस इसको कोई रेफर नहीं कर रहा, बट लेकिन ये भी अपने आप में एक ऑब्जेक्ट है। तो गाइस समझिए कि सबसे पहले मैं इसको इरेज कर देता हूँ, ओके ओके 1 मिनट गाइस। तो समझिए गाइस, तो ये जो पार्ट है ये सबसे पहले क्रिएट होगा, ये होगा, ये रन टाइम पे क्रिएट नहीं होगा, ये पहले ही कंपाइल टाइम पे क्रिएट होगा, ओके, क्योंकि ये लिटरल वैल्यू है, ये कांस्टेंट वैल्यू है। तो ये क्या होगा गाइस कि ये हमारा जाएगा कांस्टेंट पूल में, राइट। तो ये जो इतना पार्ट है गाइस ये यहाँ पे जाएगा इस मेमोरी में, और ये क्रिएट होगी कुछ इस तरह से, ओके। उसके बाद ये जो पूरा पोर्शन है गाइस, ये पूरा, ये उसके बाद सेकंड लेवल पे डायनामिकली ये क्रिएट होगा एट the run time, ये हीप मेमोरी में क्रिएट होगा, ओके।
ProgRank, right. तो कहने का मतलब ये है गाइस कि जब भी हम ये लाइन लिखते हैं तो दो ऑब्जेक्ट्स क्रिएट होते हैं, एक हमारा String Constant Pool में क्रिएट होता है और दूसरा हीप मेमोरी में क्रिएट होता है। तो दो ऑब्जेक्ट्स हमेशा क्रिएट होते हैं। अब गाइस एक चीज़ और थोड़ा सा और समझ लेते हैं गाइस, बस ये यही इतना सिंपल सा आंसर है, बट the problem is यहाँ पे ये समझना है कि ये किस तरह से स्टोर होता है। जैसा कि हम जानते हैं कोई भी स्ट्रिंग है वो कैरेक्टर एरे, मतलब एरे के रूप में कंसीडर होती है, तो वो कुछ इस तरह से गाइस रिप्रेजेंट होती है। यहाँ पे आप देख सकते हैं, अगर मैं इसको इरेज करता हूँ ऑब्जेक्ट्स क्रिएट होंगे और इसकी कुछ ना कुछ इंडेक्स होती है, जैसे कि फॉर एग्जांपल 0 1 2 3 4 5 6 7, और सेम इसका भी होगा गाइस 5 6 7। तो गाइस इस तरह से बेसिकली दो ऑब्जेक्ट्स क्रिएट होते हैं, एक String Constant Pool में और दूसरा हीप में। बस गाइस इतना ही। So if you like it then give us thumbs up and please subscribe to my channel. Thanks for watching.